स्वागत है वापस से Crypto Himan फैमिली के अंदर। एंड बेसिकली अभी तक आपको पता भी चल चुका होगा कि डॉग्स की जो लिस्टिंग की डेट है या फिर क्लेमिंग की डेट है, टोकन्स को क्लेम करने की डेट, वो डिले कर दी गई है, कुछ टाइम के लिए पोस्टपोन कर दी गई है। एंड उस अपडेट के बारे में तो जानेंगे ही जानेंगे, लेकिन इसके साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि इसके मेन मेन रीजन क्या है और इससे क्या फायदे या नुकसान हमें देखने को मिल सकते हैं डॉग के प्राइस के ऊपर। वीडियो को शुरू कर लेते हैं बिना किसी डिले के। तो साइड में देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं डॉग कम्युनिटी की तरफ से 18 अगस्त को यानी कि कल रात को ग्यारह बज के पांच मिनट पे एक पोस्ट आई थी जिसके अंदर इन्होंने सारी की सारी अपडेट के बारे में बताया था। एंड ये अपडेट मैंने जभी के जभी अपने टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दिया था। जो जो टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन नहीं हुए हैं वो ज्वाइन हो जाना लेटेस्ट अपडेट के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं पहली जो लाइन आती है वो इंपॉर्टेंट है कि six million verified user have requested a direct deposit of their dogs to the exchange and Telegram wallet so far. बोला गया है जो हमारे एक्सचेंज है लाइक बायबिट के अंदर हमने जो अपना विड्रॉल लेने के लिए कनेक्ट करा है एंड टेलीग्राम वॉलेट, इधर से यहाँ पे सिक्स मिलियन लोगों ने जो वेरीफाइड यूजर है वो यहाँ पे अपना जो ये क्लेम कर चुके हैं कॉइन्स। लेकिन एक बात को ध्यान रखना पड़ेगा, यहाँ पे वेरीफाइड यूजर का मतलब होता है जो आप यहाँ पे वेरिफिकेशन जिन्होंने कंप्लीट कर रखी थी, अपनी टेलीग्राम वॉलेट ले लो या फिर अपना बायबिट या कोई भी एक्सचेंज ले लो। तो जिन्होंने यहाँ पे वेरिफिकेशन नहीं कर रखी थी, ऐसा नहीं है कि सिक्स मिलियन ही है, इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन जो वेरीफाइड है वो ही इधर शो किए गए हैं। तो अगर आपके वॉलेट के अंदर, टेलीग्राम वॉलेट के अंदर केवाईसी प्रॉब्लम है, केवाईसी इशू है, या फिर आपके बायबिट के अंदर आपने अभी तक लेवल वन तक की केवाईसी नहीं किया, तो उसे करके ही आप यहाँ पे इसे क्लेम करना, नहीं तो आपके वेरीफाइड यूजर्स के अंदर आप नहीं आएंगे, ठीक है ना, आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। अब यहाँ पे आप नीचे देखेंगे तो nothing like that we are seeing before in crypto, ऐसा हमने कभी भी क्रिप्टो के अंदर पहले नहीं देखा। ये क्रेज जो है वो कंपैरिजन कर सकते हो आप अदर टोकन से। तो पहली बात तो ये कि डॉग जो है वो पहला ही ऐसा टोकन है जिसपे इतना ज्यादा क्रेज आ रहा है। वो रीजन ये है कि नॉट कॉइन जब आया था तो यहाँ पे उसका क्रेज इतना ज्यादा नहीं था क्योंकि वो इनिशियल टाइम पे था, तो उसे लोग स्कैम भी समझ रहे थे। बट जब उसने अपना विड्रॉल दे दिया तो उसके बाद उस पर ट्रस्ट बिल्ड हुआ, उसके बाद यहाँ पे पिक्सल वर्स आया जिसने कुछ ज़्यादा अच्छा खास किया नहीं। तो डॉग्स ही ऐसा है जिसने यहाँ पे ज़्यादा सप्लाई यहाँ पे कम्युनिटी के लिए रखी है और ज़्यादा यहाँ पे जो क्रेज है इसका बढ़ता जा रहा है। अब we decided to add more withdrawal option and extended the claim period. So everyone, जो इन्होंने मेन रीजन दिया है वो ये दिया है कि आप यहाँ पे अपना जो क्लेम प्रोसेस है, जो क्लेम आप 20 अगस्त तक कर सकते थे अपने टेलीग्राम वॉलेट के अंदर और एक्सचेंज के अंदर, वो यहाँ पे एक्सटेंड कर दिया गया है, आगे बढ़ा दिया गया है। नीचे डेट भी आपको बताऊंगा। एंड ये सारा का सारा मेन रीजन देने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मेन अपडेट है claim to exchange and Telegram wallet. आप यहाँ पे एक्सचेंज और टेलीग्राम वॉलेट के अंदर जो भी आप अपना क्लेम कर पा रहे थे कॉइन्स, वो यहाँ पे छह पी एम यू टी सी, मतलब यहाँ पे इसमें साढ़े पांच घंटे और जोड़ दो, यानी कि साढ़े ग्यारह बजे इक्कीस अगस्त रात के साढ़े ग्यारह बजे तक आप यहाँ पे इसका जो क्लेम है एक्सचेंज और टेलीग्राम वॉलेट के अंदर वो कर सकते हैं। तो मैंने जब भी बताया था आपको अठारह उन्नीस बीस आपको बहुत सारे दिन मिले हैं, अब तो यहाँ पे आपको इक्कीस की डेट भी मिल चुकी है। तो आप यहाँ पे ज्यादा जल्दबाजी मत करना, अपने बायबिट के अंदर या अपने टेलीग्राम वॉलेट के अंदर अपनी केवाईसी करने के बाद ही यहाँ पे इंश्योर होने के बाद ही क्लेम करना। और अब तो और भी ऑप्शन ऐड कर दिए गए हैं विड्रॉल के अंदर एक्सचेंजेस को, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। नीचे देखेंगे तो claim to non custodial wallet, यानी कि टोन की ब्लॉकचेन पे चलने वाले, टोन की ब्लॉकचेन पे चलने वाले वॉलेट टोन कीपर जैसे।
Will be available from आठ ए एम यूटीसी, मतलब यहाँ पे आठ के अंदर अगर साढ़े पाँच घंटे जोड़े तो डेढ़ बजे, मतलब एक बज के तीस मिनट पे तेईस अगस्त को आप यहाँ पे टोन कीपर के अंदर भी अपना विड्रॉ ले सकते हैं। तो तेईस अगस्त को मैं यहाँ पे टोन कीपर के अंदर लाइव विड्रॉ लेके दिखा दूंगा अपने मेन अकाउंट से, जिसमें तीस हज़ार के आसपास मेरे डॉग्स हैं। एंड then नीचे देखेंगे तो जो मेन चीज़ है हमारे लिए टीजी एंड लिस्टिंग की जो डेट है वो यहाँ पे बारह पी एम यूटीसी, मतलब साढ़े पाँच बजे शाम के तेईस अगस्त को, तेईस अगस्त को साढ़े पाँच बजे आप यहाँ पे जो लिस्टिंग है वो यहाँ पे टीजी की हो जाएगी। बताऊँ कि यहाँ पे क्या हुआ था, आपने देख चुके होंगे वैसे तो, लेकिन मैं फिर भी आपको दिखा देता हूँ। डॉग्स का हमने बोट यहाँ पे लॉन्च किया एंड then यहाँ पे आप जब देखोगे तो यहाँ पे आपको डिपॉजिट का जो आ, मतलब यहाँ पे एक्सचेंज में सेंड करने का, जो ट्रांसफर करने का ऑप्शन है यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। डिपॉजिट टू एक्सचेंज पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक्सचेंज और टेलीग्राम वॉलेट देखने को मिलेगा। जब एक्सचेंज पे क्लिक करोगे तब आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है पहले ओकेक्स और बायबिट, दो ही ऑप्शन थे जिसमें से ज्यादातर जनरली लोग जो है वो बायबिट को प्रेफर कर रहे थे, लेकिन अब यहाँ पे दो वॉलेट और या फिर दो एक्सचेंजेस और ज्यादा ऐड हो चुके हैं। Gate.io पे तो पहले से ही प्री मिंटिंग और प्री मार्केट चालू थी, तो यहाँ पे ऑब्वियसली Gate.io पे तो होना ही था। सो यहाँ पे मैं अपने सेकेंडरी वॉलेट से बता देता हूँ कि किस तरीके से आपको अपने डॉग्स को Gate.io पे एक्सचेंज पे सेंड करना है या फिर किसी पे भी। तो यहाँ पे आप अगर आप एक्सचेंज पे क्लिक करते हो, कंटिन्यू पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं बिटगेट का जो नया ऐड हुआ है और Gate.io का। तो सिंपली आपको Gate.io पे क्लिक कर देना है। Gate.io पे अगर आपको विड्रॉ लेना है एंड Gate.io भी एक अच्छा खासा एक्सचेंज है, अगर आपने बायबिट पे क्लेम नहीं करे अपने कॉइन्स तो आप यहाँ पे Gate.io पे भी कर सकते हो। बेसिकली आपको सेंड here पे क्लिक कर देना है, देन उसके बाद आपको यहाँ पे यस I have it पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको वही सेम चीजें जो आपने बायबिट के टाइम पे तीन चीजें डाली थी वही यहाँ पे आपको सेम चीजें डालनी है। लाइक फर्स्ट चीज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी Gate.io UID, और यूआईडी क्या होती है तो यहाँ पे आपको सिंपल सा अपने Gate.io के एक्सचेंज में आना है। यूआईडी आपको यहाँ पे अपनी प्रोफाइल के आइकन के नीचे ही देखने को मिल जाएगी, उधर से कॉपी करना और यहाँ पे इसे पेस्ट कर लेना। देन उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च मार लेना है डिपॉजिट के सेक्शन में जाने के बाद डॉग कॉइन, वहां पे वहां पे जो डॉग है वो यहाँ पे प्री मिंटिंग पे पहले से ही चल रहा था, अभी यहाँ पे राइट now यहाँ पे आप देख सकते हैं डॉग आपको देखने को जैसे ही मिल जाएगा। उसमें आप यहाँ पे सिंपली टोन की ब्लॉकचेन को क्लिक कर लेना, देन उसके बाद आपको यहाँ पे डिपॉजिट एड्रेस को कॉपी करके यहाँ पे सेंड कर लेना। एंड यहाँ पे मेमो को भी यहाँ पे आपको इनिशियली बहुत जरूरी है मेमो, मेमो को डाल के आप यहाँ पे इसे कॉपी करके इधर डाल लेना। तीनों चीजें डालने के बाद आप यहाँ पे इसे कंप्लीट करके अपना सेंड पे क्लिक कर देंगे। तो ये सारी की सारी चीजें फिल करने के बाद आप यहाँ पे इसे कंफर्म पे क्लिक कर देना और जैसे आप यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर दोगे, जैसे आपके बायबिट के अंदर कंफर्म हुआ था वैसे ही Gate.io के अंदर भी आपका यहाँ पे क्लेम प्रोसेस ऑन हो जाएगी। और अगर आपने Gate.io पे अकाउंट नहीं क्रिएट कराया तो मैं वीडियो बनाई थी जिसके अंदर मैंने आपको Gate.io का अकाउंट क्रिएट करने की प्रोसेस बताई थी and as well as KYC कैसे करनी है वो भी बताया था, तो वो आप जाके देख सकते हैं। अगर आपने केवाई अपना Gate.io पे अकाउंट नहीं बनाया और या फिर आपको बायबिट के अंदर कोई प्रॉब्लम आ रही है, फिर बायबिट के अंदर आप नहीं लेना चाहते हैं, तो आप Gate.io के अंदर भी आप इसी तरह की प्रोसेस को फॉलो करके इजीली अपना विड्रॉल या फिर अपना जो टोकन है वो क्लेम कर सकते हैं। पे दोनों एक्सचेंजेस ऐड हो गए हैं एंड फ्यूचर के अंदर और भी एक्सचेंजेस यहाँ पे और ऐड होते हुए देखने को मिल सकते हैं। एंड लोगों का तो ये भी कहना है कि बाइनेंस भी यहाँ पे ऐड हो सकता है। तो मैं अगर बता दूं, बाइनेंस अगर ऐड हो जाता है और यहाँ पे अगर रिफ्लेक्ट होने लगता है, बाइनेंस भी इनसे इंटीग्रेट करके यहाँ पे ऐड हो गया, तो Dogs की जो लिस्टिंग के टाइम पे प्राइस होगा वो यहाँ पे टू थ्री एक्स कितना भी यहाँ पे ऊपर जा सकता है। तो बाइनेंस बात कर लेते हैं मेन मेन रीजन की कि ये चीजें की क्यों गई हैं।
सो कोई छोटा
तो बेसिकली डिले इसलिए किया गया है, इसमें पहला रीजन जो निकल के आता है वो ये है कि नए नए एक्सचेंजेस यहाँ पे ऐड किए जा रहे हैं। आप जैसे कि पता होगा कि पहले बायबिट और ओकेएक्स ही था और जनरली लोग बायबिट पे ही अपना अकाउंट क्रिएट कर रहे थे और केवाईसी कर रहे थे, तो बहुत ज़्यादा बैकएंड पे लोड था सिर्फ एक या दो ही एक्सचेंजेस पे। इसलिए यहाँ पे नए नए एक्सचेंजेस को ऐड करने के बाद आपको और ज़्यादा वेराइटीज और ज़्यादा और ज़्यादा ऑप्शन मिल जाएंगे, जिसकी वजह से यहाँ पे इनका काम थोड़ा सा आसान हो जाएगा। और दूसरा रीजन जो मेन रीजन है जो डॉग की तरफ से भी दिया गया है, बताया गया है, वो ये है कि Dogs यहाँ पे चाहता है कि और ज़्यादा यूजर यहाँ पे क्लेम कर सके अपने कॉइन्स को और किसी का भी यहाँ पे क्लेमिंग छूटे ना, इसलिए यहाँ पे जो डेट है वो 20 अगस्त से बढ़ा के 23 अगस्त को कर दी गई है। तो बेसिकली अब इसके पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स जान लेते हैं, प्रोज एंड कॉन्स जान लेते हैं। तो सबसे पहले पॉजिटिव पॉइंट के अंदर पहला पॉइंट तो यही है कि यहाँ पे आपको क्लेम करने के लिए टोकन्स को टाइम थोड़ा एक्सटेंड कर दिया गया है, तो आप यहाँ पे और ज़्यादा डेट तक या फिर और ज़्यादा आगे तक अपना जो क्लेमिंग प्रोसेस है वो कर पाएंगे। एंड दूसरा यहाँ पे फायदा ये है, यहाँ पे जैसे जैसे एक्सचेंजेस ऐड होते जाएंगे वैसे वैसे आपके पास ऑप्शन भी ज़्यादा मिलते जाएंगे कि मेरे पास अगर मेरा मन है कि मैं इस वाले एक्सचेंज के अंदर विड्रॉ करना चाहता हूँ तो इसके अंदर कर लूँ, नहीं तो मेरा इधर केवाईसी नहीं हो रही तो मैं दूसरे वाले एक्सचेंज में ट्राई कर लूँ। तो ये सारे के सारे ऑप्शन ज़्यादा मिल जाएंगे एंड इसके साथ साथ ही लिक्विडिटी भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। जैसे जैसे यहाँ पे मतलब एक्सचेंजेस ज़्यादा बढ़ेंगे तो उतने ही ज़्यादा उधर की जो ऑडियंस है वहाँ पे अट्रैक्ट होगी और कॉइन्स की जो लिक्विडिटी है वो ज़्यादा बढ़ने की वजह से कॉइन का प्राइस भी अप हो सकता है। और तीसरा और लास्ट फायदा मेरे को जो लगा, लिस्टिंग की डेट पे जब यहाँ पे एक ही एक्सचेंज पे सारे के सारे लोग नहीं जाएंगे तो उसकी वजह से बायबिट के ऊपर वो हैंग नहीं होगा, क्रैश नहीं होगा। क्या होता है कि जनरली बहुत ज़्यादा जब किसी भी सर्वर पर, किसी भी एक्सचेंज पर लोड आता है तो वहाँ पे वो क्रैश हो जाती है ऐप, या फिर यहाँ पे बहुत स्लो हो जाती है प्रोसेस बाइंग सेलिंग करने की। जैसे कि हमने पास्ट टाइम में भी देखा है, वजीरेक्स के साथ कई बार हुआ है बुलरन के अंदर, और भी बहुत सारे इंडियन एक्सचेंजेस और इंटरनेशनल एक्सचेंजेस के साथ ये चीज़ें हुई हैं। तो इसीलिए यहाँ पे सिर्फ एक ही एक्सचेंज नहीं रहेगा, बहुत सारे डाइवर्ट हो जाएंगे अलग अलग एक्सचेंजेस लाइक Gate.io हो गया, बायबिट हो गया, और यहाँ पे बाइनेंस होगा तो होगा, नहीं तो बायबिट है ही है और बिटगेट है, और ये सारे के सारे एक्सचेंजेस है ही हैं। यहाँ पे स्मूथली अपने जो कॉइन्स हैं उसे सेल करके अपने विड्रॉ ले पाएंगे, कोई प्रॉब्लम क्रैश की देखने को नहीं मिलेगी। अब चलो इसके नेगेटिव पॉइंट की बात कर लेते हैं। बेसिकली वैसे तो मुझे कोई नेगेटिव पॉइंट देखने को नहीं मिला, लेकिन हाँ एक नेगेटिव पॉइंट ये हो सकता है कि जिन लोगों ने अपना जो क्लेम है वो क्लेम कर लिया है, कॉइन्स को क्लेम करके बैठे हुए हैं और वेट कर रहे हैं कि कब इसकी लिस्टिंग होगी और हम अपना कब अपना विड्रॉ लेंगे और यहाँ पे प्रॉफिट बनाएंगे, तो बेसिकली उनके लिए यहाँ पे थोड़ा सा नुकसानदायक चीज़ है, क्योंकि बीस अगस्त से लेकर तेईस अगस्त को यानी कि तीन दिन आप, आपको वेट करना पड़ेगा और ज़्यादा लिस्टिंग देखने के लिए, टीजी की प्रोसेस देखने के लिए। तब तक के डॉग के यही कुछ मेन मेन अपडेट थे। एंड बेसिकली ये अपडेट मैंने अपने टेलीग्राम पे शेयर कर दिया था कल रात को ही। अगर आपको लेटेस्ट अपडेट चाहिए तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे मैं पोल भी करता रहता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के सजेशन के लिए। तो वहाँ पे मैंने एक पोल भी करा था जिसके अंदर मैंने दो क्वेश्चन बोले थे। पहला क्वेश्चन बोला था कि प्राइस एनालिसिस आपको चाहिए Dogs का कितना प्राइस रह सकता है, तो उसकी वीडियो मैंने उस पर ज़्यादा वोट आए तो उसकी वीडियो मैंने बना दी, वो नहीं देखी है तो आप जाके देख सकते हैं। और अगर दूसरा जो टॉपिक था वो था कि डॉग को बैंक के अंदर किस तरह से विड्रॉ लेना है, तो उस पर भी वोट आए लेकिन उतने ज़्यादा नहीं आए। अगर आपको यहाँ पे उस टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो वो वीडियो मैं आपको कल पोस्ट कर दूंगा कि किस तरीके से जब तेईस अगस्त को ये लिस्ट होगा, टीजी की प्रोसेस होगी, लिस्टिंग होगी, तो उसके बाद आपको किस तरीके से डॉग्स को जैसे आपके वॉलेट के अंदर एक्सचेंज के अंदर आएंगे तो उसे सेल करके अपने बैंक अकाउंट में किस तरीके से लेना है, तो उसके अगर आपको डिमांड है तो कमेंट सेक्शन में आप मेरे से बता सकते हैं, बोल सकते हैं, मैं उसके लिए कल वीडियो ले आऊंगा। तो बस इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर लेना। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay tune, thank you.